वेलकम बेक टो माई नीव लोग बिन्दास मतचन अपसे भी कसा गया थे तो आज हम आपको दिखाएंगे गाइज मैंने 15 दिन पहले मैंने आपको दिखाए था कि गाइज मैंने लोकी के पौधे में थाट डाला था तो गाइज दीखिए 15 दिन में लोकी का पौधा कितना देखिए और गाइज दीखिए इस असके में चाचा गनाए है इसको कि ताकि मतलब इसका लोकी का पौधा इसी पी जाए ताकि इसी पीसाड़ के आशे लोकी लोकी खरेंगे देखिए पूरा एकदम जाल के तरह बीना हुआ है और गाइज जाब से यहां है जेने का खूल जेंदे का आई देखिए इतना च्छी से खिलाई और एक इतना बड़ा भी हुआ है यह देखिए देखिए लौकी का पौधा का सी पेज बड़ा और वैने आपको दिखा थे तो बहुँच्छाच्छिपन लौकी का पौधा था तो उसमें जाने मिलेटे खाट बड़ा था तो देखे दिल्सल बड़ा हो जया तो गाइज ये दिखिए कोईड़ा है कद्दू इसमें भी फॉल भी ये देखिए छोटा सा है ये ये देखिए फॉल इसका और गाइज ये देखिए यहाँ इतना बड़ा हुआ है चोटा सा ये देखिए और देखिए इसमें काफी फूल भी आए है इसमें खल भी आ गया है अब मैंने जब आपको दिखाना कि प्रकापी छोटा पेड़ा इसका और गाई यह देखिए यह अरहर का पेड़ है अब फोटा है यह जोटा है यह जोटा देखिए इधार धानवान है यह देखिए छोटा छोटा है इसमें देखिए जब दंजी यह देखिए पूरा इस दम और गाई इसमें आपको दिखा तो यह भी छोटा छोटा था तो अब यह बड़ा हो गया है तो इसमें गंजी पर गी जई ओगी लिगें आम इसको बाद में खोड़ेंगे जबीकों इसमें भी कई तरीके की गंजी यह देखिए दूसरी गंजी है यह रेड़ वाली है और यह वाइट वाली है यह देखिए दोने में अलग अंतर हैं तो गाइस में रेड रेड गंजी पड़ेगी और इसमें वाइट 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 और गाइस की पत्ती देखिए किती संदर लग रही है यह देखिए और पत्ती में भी दोने में अरक फरक है यह रेड वाली है यह वाइट वाली है हेड़ अधार गभी कि अधर इसका नाम हुरूर है और गाइज इसको मतलब सब्जी बना जाता है तो दो उसी में तड़का दिया जाता है ये देखिए इसका फल देखिए मधाश कर दिशिक निकालेंगे तो सब्जिब जी में ताड़का दिया जाता है तो सब्जिब जी बहुत टेस्टी बनती है और गाईज यह देखे इसका फूल यह देखे छोटा छोटा ही है इधर बड़ा बड़ा हो गया है कुछ जाइज यह देखे इधर प्रेले का पेड़ा करना फिर खराब हो गया है और जाइज इसमें देखे इसमें छोटा छोटा है अभी फल यह देखे दम छोटा का है और गाईज दर भी आइधार यह देखे कि दहर भी है और गाईज इदर देखे यह सर पूटियां यह देखे यह यह है इधर भी जाइज देखी यह से नहीं का पेड़ आप देखे कितना अच्छा लग रहा है और यह देखे प्याद के सनिका पेड़ा इसका फूल है तो इसी फूल का साग बनता है सब्जी बनता है तो यह जब और ठीज अर थोड़ा खिल जाएगा तो मैं आपको बना की इसका साग दिखाऊंगी कैसे बनता है तो गाई यह हमारी वीडियो आप सीको पसंदा हो तो लाइक से और